ये मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर राजस्थानी कलर इसमें आ गया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं besan ke gatte. इसके लिए मैंने लिया है बेसन 1 cup, ये लगभग 150 ग्राम बेसन है, 1/4 cup ऑयल, 2 प्याज, 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 cup दही, कुछ खड़े मसाले हमने लिए हैं, 2 लाल मिर्ची, 2 तेज पत्ते, 1 टुकड़ा दालचीनी, 1 मोटी इलायची, 2 छोटी इलायची, 5 से 6 लौंग ली है और 8 से 10 काली मिर्ची। साथ में लिया है जीरा 1 टीस्पून, सौंफ 1 टीस्पून, दरदरा पिसा हुआ धनिया 1 टीस्पून और हम लेंगे नमक, लाल मिर्ची, हल्दी और गरम मसाला। साथ ही इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। गट्टे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा तैयार कर लेते हैं। मिक्सिंग बाउल में डालेंगे बेसन, इसमें डालेंगे सौंफ, थोड़ा सा डालेंगे नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ी सी हल्दी। साथ में मिलाएंगे इसमें मोयन और इसको हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल अच्छे से मिक्स हो गया है। इस तरह से हम हाथ पे बांध के देखेंगे, ये मुट्ठी बन रही है, मतलब मोयन परफेक्ट है। इसमें हम पानी का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे, इसको आज हम दही से ही गूंदेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके हमें दही ऐड करना है। ये आटा गूंद कर तैयार हो गया है। इसमें 4 चम्मच दही लगा है। ये देखिए आटा इतना हार्ड होना चाहिए, ये एकदम हार्ड आटा है। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर इसको एक लंबा शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने बना लिया है। इसको हम प्लेट में रख लेंगे और बाकी जो आटा है उसके भी इसी तरह से हम रोल बना लेंगे। अब साथ-साथ ही हम 2.5 cup जितना पानी बॉईल करने के लिए रखेंगे। ये रोल्स हमने तैयार कर लिए हैं और पानी भी उबल गया है। अब इसको उबलते पानी में हम डालेंगे। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब ये रोल्स को हम इसमें डाल देंगे।
इसको पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पे उबलने देंगे। अब जब तक गट्टे उबल रहे हैं, तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। ग्रेवी के लिए सबसे पहले प्याज को हम बारीक बारीक चॉप करेंगे। प्याज चॉप कर लिए हैं, अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल गरम करने के लिए डाल दिया है। ऑयल गरम हो गया है। अब सबसे पहले डालेंगे जीरा। अब इसमें डालेंगे खड़े मसाले, लाल मिर्ची, तेजपत्ता, दालचीनी, मोटी इलायची, छोटी इलायची, लौंग और काली मिर्ची। इसको थोड़ा सा हम भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देते हैं। अब प्याज को मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए भुनने देंगे। जब तक प्याज भुन रहे हैं, हम गट्टों को चेक कर लेते हैं। गट्टों में बबल्स अच्छे से आ गए हैं, ये देखिए, मतलब ये बनकर तैयार हो गए हैं। इसको बनने में पाँच से सात मिनट का समय लगा है। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें दही और मसालों को ऐड करेंगे, लेकिन हम इनको डायरेक्ट ऐड नहीं करेंगे। पहले हम दही में मसालों को ऐड करेंगे। ये जो बचा हुआ हमारा दही था वो लेंगे, इसमें डालेंगे लाल मिर्ची, हल्दी, गरम मसाला, धनिया, इन सबको अच्छे से मिक्स करके अब हम इसको प्याज में ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनको भुनने देंगे लगभग तीन से चार मिनट तक। अब जब तक मसाला भुन रहा है, हम बेसन के गट्टों को कट कर लेते हैं। इसके लिए मैं इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस कट कर रही हूँ। आप चाहें तो छोटे बड़े कैसे भी पीसेस काट सकते हैं। इसी तरह से मैं सारे गट्टे कट कर लूंगी। ये गट्टे हमने कट कर लिए हैं। ये उबलते समय जो पानी हमारा निकला था इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम ग्रेवी के टाइम पे काम में लेंगे। मसाला अच्छे से भुन गया है, ये देखिए इसमें ऑयल भी छूटने लग गया है। अब हम इसमें ये जो पानी था गट्टों में से निकला था वो इसमें ऐड करेंगे और साथ में इसमें नमक मिलाएंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर राजस्थानी कलर इसमें आ गया है। अब हम इसमें कट किए हुए besan ke gatte ऐड कर लेते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये गट्टे बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये गट्टे हमने बाउल में निकाल लिए हैं। ये बहुत ही टेस्टी बने हैं और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसको धनिया से गार्निश कर लेंगे। इसकी ग्रेवी मैंने गाढ़ी रखी है। अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो आप थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.